हेलो स्टूरेंटस मैं आप एमरिदकोर आइओब अपने गळर में सटेफ होंगे स्टूद्टस स्टूरेंट जैसे कि हमारा जो फेस आफ टीचिंग का हमारा टॉपिक चल रहा था जिसमें हमने अपनी पिछली वीडियोज में जो हमारे फेस आफ टीर जो 3 Parts थे, Pre-Active Face of Teaching, Interactive Face of Teaching, और, आज, उसी के तहत, आज हम अपना Next Topic ले रहे हैं, इसके अंतरकत लिए last Topic है इसका, यह पोस्टेक्टिफ फेस of Teaching जाने की शिक्षण का उत्तार क्रिया चरण, जो की After the Teaching जो हमारे साथ जो भी गटनाैं होती हैं, यह उस पे depend करता है जैसे कि teaching के बाद की जो फेस होता है उसे हम मुल्यांकन यानि की evaluation से सम्मंदित होता है बिना evaluation के शिक्षन जो है हमारी teaching जो है उसको हम पूर्ण नहीं मान सकते वो अपूर्ण रहती है इस अवस्था को इस face को मुल्यांकन अवस्था यानि की evaluation phase भी कहा जाता है इसमें student विद्यार्थियों के जो behavior है उसका मापन करने के लिए उनको written और जो oral questions पूछता है ताकि उन्होंने क्या achieve किया उसका सही से मुल्यांकन यानि evaluation हो सके इस अवस्था से जो क्रियाओं जिन क्रियाओं पर विशेज ध्यान दिया जाता है वो इस प्रकार से हैं शिक्षण द्वारा व्यावार परिवर्तन के शुद्रूप की परिभाशा यानि कि शिक्षण जो हमारा अध्यापक है वो व्यावार परिवर्तन को तुलना करके evaluation करता है जब अधिकांश student अपेक्षित व्यावार करने लगते हैं तब अध्यापक इस conclusion पर पहुंचता है कि टीचिंग की युक्तियों और विदियां पर भावशाली रही या नहीं रही उसी से पालूंग चलता है कि टीचर ने जो पूरे टाइम महनत की उसको result जो है student के evaluation पर ही depend करता है next topic next point है इसमें हमारा मुल्यांकन की उप्युक्त प्रविदियों का चैन teacher student के behavior में अपेक्षित परिवर्तनों के जो evaluation के लिए प्रियुक्त प्रविदियों यो method का चैन करता है जिन परिक्षाओं का चैन किया जाए वे विश्वशनिय और वैदे होनी चाहिए valid होनी चाहिए और trustworthy होनी चाहिए दोनों परकार की जो हमारी परिक्षाओं है उनका उप्योग किया जाए ज्यानात्मक और अज्यानात्मक दोनों पक्षों का evaluation कर हो सके शिक्षर से स्टूडन्ट के सभी पक्षों का development किया जाता है इसलिए निश्पत्ती परिक्षा की अपेक्षा जो हमारा मांडंड परिक्षा को अधिक जो है importance दी जाने लगा है इसमें हमारा जो next point है वो है प्राप्त साक्षियों से शिक्षर नीतियों में परिवर्तन evaluation के दوारा student के निशपादन और उदेशी की प्राप्ती के संबंद में निर्णय लेने के साथ परिक्षाओं के परिणामों से teacher से अपने annudation और शिक्षण युक्तियों के संबंद में निर्णय लेता है मुल्यांकन के द्वारा जो evaluation की help से teacher को annotation और अपने जो method of teaching है उनके अधार पर development के लिए अधार मिलता है इसलिए evaluation के द्वारा teaching की जो जितनी भी करियाएं हैं उनका निदान भी किया जाता है इसमें उन्हें सुधार करके उनको प्रभावशाली बनाया जाता है इसके बाद students हमारा next इसमें point है शिक्षण के बाद की अवस्था का महत्व यानि importance of post active phase of teaching तो इसमें जो सबसे पहला हमारा उदेशे है वो importance है वो इस प्रकार से है कक्षिय परियावरन का मुल्यांकन जो teaching के समय जो हमारी classroom का एक atmosphere होता है उसकी भूमिका का evaluation किया जा सकता है इसके परिणाम सरूप कक्षिय परबंदन में वांचीत परिवर्तन किया जा सकते हैं इस परकार शिक्षण के बाद की अवस्थाओं में अध्यापक विद्यारतियों को अवश्यक प्रश्ट पोशन यानि कि अपना जो feedback प्रदान करके उन्हें अपने कारिये में सुधार लाने में सहायता देता है कि जो जो उनकी कमिया रह गई है student की उनको बता कर मुल्यांकन की सहायता से उनको दूर करने की कोशिश करते है next है उद्याइश्यों का मुल्यांकन इस शिक्षण अवस्था में निर्धारित किये गए उद्याइश्यों की उप्युक्तता की जाच की जासकती है और इस बात कर निर्णय भी किया जाता है कि उद्देश्यों को जारी रखा जाए उनमें परिवर्तन किया जाए या उनमें कोई सुधार किया जाए ये डिपेंड करता है टीचस के उपर अगर उनके उद्देश्यों में कोई प्रॉब्लम है कि अगर वो बिना चेंजिस के ही उसी तरीके से स्टार्ट रखने चाहिए या उनमे कोई change करना चाहिए या उनमे जो जो हमें needs हैं, हमें उनको किस परकार से useful बनाना है next है हमारा अनुदेशात्मक प्रकरिया का मुल्यांकर, अनुदेशात्मक प्रकरिया सामगरी एवं नीतियों का भी मुल्यांकन किया जाना चाहिए परिमान सवरूप शिक्षन नीतियों और तक्नीकियों में सुधार किया जा सकते हैं जो हमारी इसके अधार पर ही हम अपने जो teaching methods हैं और जो techniques हैं उन भे हम development कर सकते हैं उन में हम changes ला सकते हैं कि जिससे हमारा student जादा से जादा knowledge को gain कर सके और ठीक परकार से अपने ज्यान को और वर्धक बना सके इसमें हमारा student last point है विशेवस्तू का मुल्यांकन विशेवस्तू की उप्युक्तता एवम उसके गठन के सम्मंद में नए सुझाव दिये जा सकते हैं विशेवस्तू को जारी रखने या नए विशेवस्तू निर्धारित करने के संबंद में ले जा सकते हैं यानि कि जो हमारा content है उसकी क्या उप्युक्तता होनी चाहिए और उसके संबंद में हमें क्या नए जो हैं हमारी तरफ से suggestions को दिये जा सकते हैं और इन सारे suggestions को किस level तक हमें और जो हमारी content जो हमारा चल रहा है उसको हम किस level तक उसको start रख सकते हैं या उसमें निर्धारित करने के संबंदों का संबंदों में निर्ने जो है हम decision जो है वो ले सकते हैं student आज हमारा जो face of teaching था वो topic हमारा आज clear होता है अब हम आपके साथ नए वीडियो में एक नए topic के साथ बात करेंगे thank you and have a nice day